नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ विकास कुबार सुबे में कुरोना का कहर बढ़ता ही जा रहा है तो वहीं विहार विधानसवा चुनो की सुखबुगाहट भी बढ़ती ही जा रही है हलांकि चुनो की अधिकारिक रूप से कोई घोशना नहीं की गई है चुनो कराने और नहीं कराने को लेकर चुनो आयोग ने सभी राजनीतिक दलों से सुझाव मांगा है वोई अपने अपने छेतर में सक्रिय रहे नेता और कारिकरता अपनी उम्मीदवारी मजबूत करने में जुटे हैं 1988 में राजनीती मैदान में पैर रखने वाले राजकुमार सिंग 1994 में बिहार पिपुल्स पार्टी के साथ सक्रिय रूप से नजर आए और 2005 में कहलगों विधान सभा से जदियू की तरफ से चुनाव लड़े जिसमें राजकुमार सिंग को पराजय का सामना करना पड़ा अगर राजकुमार सिंग की माने तो प्रशाशनिक औवेवस्था के कारण हार हुई थी और यहार राजकुमार सिंग को चर्चित चहरा बना दिया आज हमारे साथ भाजपानेता राजकुमार सिंग है और उनसे हम बात कर लेते हैं सर सबसे पहले तो स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आज सिल्क टिवी में मुझे बोलने का मुखा दिया खासकर सर धन्यवाद में भी देना चाहूंगा मैं आपको कि जिस समय करोना काल के शुरुवाती दोर में आपने प्रवासी मजदूरों के लिए काम करा सर सारानिय कामरा और मैं बेक्ती के इतरूप से आपको धन्यवाद देतामा बहुत बहुत धन्यवाद और सबसे बड़ी बात है कि ये जो करोना है ये करोना बैस्टिक महारी है पूरी दुनिया अमेरिका जैसा देश आज उससे ग्रसित है इटली जैसा देस उससे गरसित है हमने चुके हमारे मानी परधान मंतरी नरेंदर भाई मोदी जी ने जो होसना किया और लॉक डाउन किया लॉक डाउन के चलते और एवरनेस के चलते जो महामारी का प्रचंड रूप अमेरिका और दूसरे देसों में दिखा भारत में उसका कम असर हो रहा है और मरने की संक्षा भी कम हो रही है अब रहा जब लॉक डाउन हुआ और लॉक डाउन होने के बाद जो अस्थिती सामने आई पूरे देस के जो अपरवासी थे वो अपने अपने गाओं की ओर आ गए और चुके अचानक जो लोग अपरवासी थे वहां रोजी रोटी ओं कमा रहे थे जब घर आ गए तो उनको रोजी रोटी की समस्या हो गई और मेरे विधाओं सभा में वे वैसे लोग आए और जब मुझे जनकारी मिली तो मैं अपने विधाओं सभा के करीब करीब गोराडी के 14 पंचायत सनौला के 18 पंचायत और कहलगाओं के 11 पंचायत और कहलगाओं सहर तमाम जगहों पर स्वें जाकर लगातार 3-3 महने तक का विवस्था किया हमने एवरनेस का विवस्था किया हमने उनको मास्क संडाइजर साबुन और तेल तमाम चीजों का विवस्था किया और अभी भी जो बन पड़ रहा है मैं करने की कोशिस आगे कर रहा हूं और लोगों से अपील भी करते रहा हूं जहां भी मैं गया कि घ के लिए तो मास्त जरूर लगाए और दो गज के दूरी का पालन करिए बिल्कुल सर इससे पहले कि कुछ राजनेती मुद्दों पर बात हो जाए चर्चा हो जाए मैं एक बात जानना चाहूंगा आप से की 2005 में जब आपकी पराजय हुई थी तो वो चर्चा का भी सैवना था यह हर की वज़ा जानना चाहूंगा पाँच में एंडिये गठवंधन से जद्यू के टिकट पर मैं चुनाओ लड़ा और मैं बहुत बढ़िया से चुनाओ लड़ा परंतु परसासनिक और वेवस्था और गुंडागर्दी मसल पावर चुके मेरी लड़ाई कोई साधारन व्यक्ति से नहीं थी मेरी विधाउन सभाके ध्यक्ट और लगातार 40 वरस तक उस वक्त तके मेले जो थे उनसे लड़ाई थी और उस लड़ाई में आववस्था जो परसासनिक और वेवस्था थी उस और वेवस्था से हारा जनता ने मुझे गुराडी से लिड कराया जनता ने मुझे सबौर से ये करीब आनतिस बूत का हेरा पहरी हुआ और मेरे हारने का जो कारण हुआ वो प्रसासनिक और विवस्था मसलमें गुंडागर्दी के चलते में चुना हा रहा हुआ बिल्कुल उसमें बहुत कम मतों से आप राजित हुए थे तो बरहाल हम ये जानना चाहेंगे आज आप अपना काहलगाउं विधान सभा छेतर से दाविदारी पेस करने जा रहे हैं और खासकर जब बात काहलगाउं विधान सभा की आती है तो एनेच एटी का जो मुद्दा ह है वो सामने उभर कराता है सर दुरुभा के पुर्ण बात है देखिए लालुजादब का जवाना था पटना से भागलपूर आने में लगता था बारा से तेरा घंटा तो तो कुछ हद तक ठीक हो गया परन्तु भागलपूर में लगता है कि हम लोग सरकार बनाएं एक यहालत होती जो कहलपूर से कहलपूर की दूरी 30 किलो मीटर है और 30 किलो मीटर की दूरी ते करने में पाँचार से पाँच घंटे लगते हैं और एनेच में आप चले जाए तो मेरी बात आज एक बड़े लोगों से हो रही थी तो उन्होंने कहा मेरी तबियत राजकुम भी है तो ये तो बानगी है चुके उन्होंने जो बरतमान में मेले हैं ये बानगी है उनकी चुके उन्होंने कभी विकास किया नहीं ये बहुत निर्दली लड़े निर्दली जीते और उस वक्त गुंडा के बल पर जीते थे उसके बद परसासन के बल पर जीते थे विकास से इनका कोई लेना देना नहीं है कहलगाओं छेतर की जनता एनेच एट्टी तो देखी रहे है आप एनेच मने पहले पी डबलुडी रोड था तो इससे बहतर था परन्तु एनेच होने के बाद और बुरा हो गया चुके हर जगा जीटी टेक्स लगता है बिना जीटी टेक्स दिये कोई काम कहलगाओं विधान सभा में नहीं होता है तो नतीजा है कहने चेतर का बुरा हाल है अगर देखा जाये तो कहलगाओं विधान सभा चेतर की जब बात आती है तो बहुत सारे ऐसे वहाँ पर जगए हैं जो चर्शित हैं ख्याती प्राप्त हैं लोग जानते है उस बारे में लेकिन NTPC की बात भी सामने आती है और NTPC में जब वहां के अस्थानिये लोगों की अस्थान अभी तक सुनिश्चित पक्की नहीं उपाई है हलाकि कुछ ही लोग अभी तक वहां तक जुड़े हैं रोजगार उनको मुहिया कराये गया है बहुत सारे लोग बंचित हैं ऐसा है कि NTPC एक बहुत बड़ी संस्था है और वो रोजगार मुहां मिलना चाहिए लोगों को चुके जब NTPC बना था तो लोगों को उमीद थी कि कहलगाओं के लोगों के लिए स्वर्निन दिन आए परंतु ऐसा हुआ नहीं क्यों नहीं हुआ इसका भी कारण जानिये ल अगर आप जाएंगे देखेंगे तो लगेगा कि रात में अगर सोएंगे तो सवेरे अपना नाक साफ करेंगे तो आपके नाक में से करिखा आएगा प्रंतु जब से मानियट हमारे नरेंदर भाई मोदी जी की सरकार बनी इस सरकार में मैंने पहले से भी मैं मुद्दा तो उस पर रख रखाव की वेबस्ता हो रही है, और कोसिस किया जा रहा है कि राक से जो च्छाई है उसे निजात मिलें और निजात का वेबस्ता किया जा रहा है, रहा बात आपने बहुत बड़ी वात कही कि अस्थानी लोगों को नोकरी नहीं मिली, प्रंतु मैं आपके जम से कहना चाहता हूं कि हमारे सरकार के बाद ही 311 लोगों को नोकरी उसमें दी गई है और पर्मानेंट नोकरी दी गई है जो कुछ बचे हैं तो जो कॉंटेक्टर वहां हैं उनके हां उनको रख करके उनको कौम दिया जा रहा है और रहा सवाल NTPC के अधिन तो NTPC के अधि हुए हैं और मानी हमारे प्रधान मंत्री जी से बार बार पत्राचार के माध्यम से हम लोकोसिस कर रहे हैं कि जो बचे हुए लोगों को नोकरी मिले अगर आपको अपने जो है बिधान सवाज छेत्र से उमीदवार बनाती है तो साब तोर पर मैं जानना चाहूंगा कि आप ग्रजाओं अपना काम करेगा हमारे नितिश जी अंडिये के निता है वो बोलते हैं ये बात कहलगाओं विदान सब हमें ये लागू नहीं होता है हर पंचायत में भरस्टाचार है उस भरस्टाचार को सुध करेंगे और हर पंचायत को हर गाउं को मुख्षडटक से जोड़ सोचना है सड़क की हालत इतनी बुरी है आपने एनेच की बात की मैं तो कहलगाओ विधान सभा का बासी के साथ साथ मैं वहां चुनाव दड़ा हूँ और मैं जब कहलगाओ जाता हूँ अपने छेतर भर्मन में तो गाड़ी का हाल तो छोड़ दीजे मेरा हाल ये होता है कि मै लोगों से लोटने के बाद घर में बात करने के स्थिती में नहीं रहता हूँ चाहे कोई रोड का हलगाओ विधान सभा का ले लीजे एक भी रोड में आप फ्रिक्वेंटली नहीं चल तकते उसका कारण है कि उसका ठेकेदारी जो माननी है उनके लोग करेंगे उसका जो ठ ठेकदारी के बाद जो इंजिनियर हैं उनके लोग रहेंगे पदाधेकारी जो हैं उनके लोग रहेंगे तो वो मैं गूड गवर्मेंट्स लाके इन तमाम चीजों को पहले दुरुस्त करूंगा टैक्स नाम का चीज कहलगाओं विधान सभा में नहीं रहेगा और दूसरी को हमारे आधरनी प्रधान मंतरी नरेंदर भाई मोदी जी ने गोसना करके उसको केंदरी बिस्विद्याले का धरजा दे दिया परन्तु दूर भागे के साथ ये भी कहना पड़ रहा है आज तक वो अमली जामा चुके राज सरकार का जो कॉपरियस्तन उस भी से में होना च के पास जो मेरा धरोहर है वो धरोहर लोग अभी भी मैं फिर कह रहा हूं आपसे कि अभी भी जो सरकार ने अपनी प्रायटी ते की है उस प्रायटी में बिहार के प्रायटी में बिक्रम सिला नहीं है ये मेरा पहला मुद्दा है कि बिहार के बिधान सब हमें इस बात को प्रेटन के दिस्टी कौन से डवलपमेंट होना चाहिए था, सडख होना चाहिए था, आवागवन की सुबदा होनी चाहिए थी, वहां रहने के लिए लोगों को वेबस्ता होनी चाहिए थी, वो वेबस्ता ने हुआ. दूसरी बात कि बगल में कहलगाओं के बगल में बतेसर बाबा बटेस्वर अस्थान है जिसका अथिहासी महत्व है और वहां उतराइन गंगाबाती है उसका भी कोई मतलब नहीं है अगर उसको हम डवलप कर दें तो आए देवघर लोग जाते हैं बाबा बतेस्वर अस्था पहाड के नाम से जानते हैं और सीव कुमारी पहाड के पास जो लोग नाव से जा सकते हैं परन्तु अगर हम रोप में लगाके उसको चालू कर दें और दोनों पहाड को जोड़ दें तो पर्याटन ही नहीं इस एतिहासिक धरोहर का एक रूप कहलगाओं में दिखेगा और ल अगर मनें हमको पाटी ने वहां से नुमाइंदगी करने का मुका दिया और जनता ने मुझे चुना तो कहलगाओं में लगेगा की सरकार मेरी है मेरे घर तक चलके सरकार को काम करना है साहब नहीं रहेंगे जनता बाबू रहेंगे और जनता के बात को साहब जाके उनके घर तक सुनेंगे ये काज करने का में काम करूंगा ये अच्छी बात कही आपनी कि वहाँ पर कहलगाओं विधान सभाद छेतर में देखा जाए तो काफी प्रेटर नस्थाल है जिसको सजाया जाए सवारा जाए तो लोगों को रुजगार मुहिया हो सकता है बहुत कम सब्दों म हम चाहेंगे आपका आखरी सवाल होगा मेरा कि कहलगाओं की जनता जो है कहलगाओं विधान सभाद की जनता है उनसे क्या अपील करना चाहेंगे चाहेंगे क्या कहना चाहेंगे सरपर्थम तो जो ये महामारी करोना का चल रहा है मैं कहलगाउविधान सभाचेतर की जनता से अपील करना चाहता हूं कि इस महामारी में बहुत जोरी हो तो आप बाहर जाएं और अगर बाहर जाएं तो मासक उपयोग जरूर करें आप दोगज की दूरी जरूर बनाएं साथी साथ साफ सफाई रखें और सौहार्थ का बाता बरन कहलगाउविधान सभाचेतर ने बना रहे एही मेरी अपील है तो हमारे साथ थे भाजपानेता राजकुमार सिंग जो कहलगाउविधान सभाचेतर से जो है अपनी दावेदारी पेस्ट करने जा रहे हैं और इसे हमारा बातचित कैसा लगा नहीं लगा आप हमारे कॉमेंट सक्सन में जाकर हमें जरूर बताईएगा और खास कर राजकुमार सिंग से अगर आपकी कोई सवाल हो आपका कोई सवाल हो तो आप जरूर पुछिएगा जब भी मैं कभी इंटर्वियू के लिए सक्साथकार के लिए मैं जाओंगा या तो फिर राजकुमार सिंग जी मेरे पास आएंगे तो आपके सवाल को हम इनके पास जरूर रखेंगे मेरा नाम विकाज कुमार सिंग है केमरा के पीछे सलमान अनवर महजूद है हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया